Bulls and bears, a market maze, Algo Crab leads through the craze. From sunrise to the setting sun, our journey's just begun. Bulls and bears.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं परवीन राणा और आप देख रहे हैं AlgoCrab का वीडियो ट्यूटोरियल। आज हम बात करेंगे एक नई और पावरफुल इंट्राडे Trading Strategy के बारे में, जिसका नाम है ईगल ट्रेडिंग सिस्टम। ये strategy Time Range breakout और प्राइस एक्शन पर बेस्ड है, जो कि Algo Trading के लिए भी परफेक्ट है। तो आइए जानते हैं किस तरीके से strategy काम करती है और किस तरीके से आपको इसे यूज़ करना होता है। सबसे पहले मैं अपने व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है वो लाइक करें वीडियो को और शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए दोस्तों, अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले ईगल ट्रेडिंग सिस्टम एक इंट्राडे बेस्ड strategy है, जैसे कि मैंने आपको बताया, जो किसी भी मार्केट में अप्लाई की जा सकती है। इसमें कोई भी पोजीशंस कैरी फॉरवर्ड नहीं होती, यानी कि ये प्योरली इंट्राडे बेस्ड strategy है, जो कि इसका एक मेजर की पॉइंट है। अब आइए इसके और भी ज़्यादा की पॉइंट्स पे बात करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ दोस्तों क्या है कि इसमें जैसे मैंने सबसे पहला बताया कि इसमें कोई रिस्क नहीं है। सो नंबर वन पॉइंट हो गया no risk of carrying position, क्योंकि ये प्योरली इंट्राडे बेस्ड है तो इसमें पोजीशंस कैरी नहीं होती और आपका कोई रिस्क नहीं होता कि कल को मार्केट ऊपर खुलेगी नीचे खुलेगी, जिससे कि आपका प्रॉफिट या लॉस बढ़ जाए या फिर कुछ आपको प्रॉब्लम हो सकती है। Because आप अगर ऐसी पोजीशन बना लेते हैं जो कि आपके ट्रेंड के अगेंस्ट है, तो अगले दिन क्या होगा, आपका जो ट्रेड है अगर आप कैरी कर रहे हो उसको और आपके अगेंस्ट मार्केट है तो वो मेजर लॉस दे सकती है। और स्पेशली जो लोग ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं, ऑप्शन में बाइंग करते हैं, वो कम कैपिटल से मार्केट में आते हैं, तो ऐसे लोगों को अगर कैरी फॉरवर्ड करनी पड़ जाए पोजीशन तो उसको बहुत ही ज़्यादा मेजर रिस्क लेकर आती है। तो उससे बचने के लिए दोस्तों ईगल ट्रेडिंग का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा जो मेजर फ़ायदा इसका है, क्योंकि इसमें इंडिकेटर्स का इस्तेमाल नहीं होता तो यहाँ पर कोई लैगिंग आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी, क्योंकि ये ट्रेंड फॉलोइंग नहीं है, प्योरली प्राइस एक्शन बेस्ड है। देखिए, ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर में प्रॉब्लम ये होता है कि जब आप मार्केट एक साइड जा रही होती है और उसके बाद जब मार्केट यू टर्न लेती है, मूव करती है, तो काफ़ी सारा मूव जो है वो चला जाता है। काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जिसमें कि मार्केट आधा से ज़्यादा रिकवर हो गया तब जाकर आपको बाय का सिग्नल आएगा या फिर सेल का सिग्नल आएगा। उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए ही प्राइस एक्शन strategy को यूज़ किया जाता है। तो सेकंड पॉइंट हो गया no lagging, purely price action. Third point है आपका easy to understand and execute, क्योंकि चार्ट में हम इसको आराम से तसल्ली से देख सकते हैं और एग्जीक्यूशन करना बहुत ही आसान है, इसको रीड करना बहुत ही आसान है, because इसमें इंडिकेटर्स का इस्तेमाल नहीं है, जैसा कि मैंने आपको बताया, तो बहुत ही ज़्यादा मैसी प्रोसेस नहीं है। मैं आपको आगे प्रोसेस बताऊंगा और आपको देखने से आसानी लगेगी, बहुत आसानी से आपको समझ में भी आ जाएगा।
यहाँ पर क्या है कि मार्केट के ट्रेंड के हिसाब से आपका ट्रेड होता है तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। मैं आपको चार्ट में दिखाऊंगा भी कि पिछले दिनों में किस तरीके का मूवमेंट रहा, किस तरीके से मार्केट ने मूव किया। और साथ ही साथ जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप पूरा टाइम मार्केट के सामने ना रह के आप सीधा-सीधा एल्गो पे इसको लगा सकते हो, जिससे कि आपका ट्रेड बहुत ही ज़्यादा परफेक्टली हो जाएगा। लेगिंग जो आपको मिलती है देखने को बहुत सारी ट्रेड्स में क्या होता है कि लेगिंग, जैसे अब अभी हमें बाय का सिग्नल मिल गया तो उसमें क्या होगा कि आपका जब आप बाय या सेल करने जाएंगे तो काफ़ी टाइम लग जाता है ऐप पैनल खोलने में, ब्रोकर का अकाउंट खोलने में, लॉगिन करने में, उसके बाद ट्रेड एग्जीक्यूट करने में। तो वो सब चीज़ों से भी आपको बचाता है अगर आप एल्गो करते हो तो। अब यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए मैं बताऊं कि क्या होता है तो उसके लिए आपको चार्ट की तरफ जाना होगा। तो चलिए चार्ट में समझते हैं किस तरीके से स्ट्रेटजी काम करती है। तो अभी जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये बैंक निफ्टी का चार्ट है। अब अगर आपको ईगल ट्रेडिंग सिस्टम से ट्रेड करना है तो जैसे मैंने आपको बताया कि वो Time Range breakout की स्ट्रेटजी है। तो इसमें हम क्या करते हैं, एक स्टार्ट टाइम और एक एंड टाइम डिसाइड करते हैं कि कौन सा पीरियड हम सिलेक्ट करेंगे और उसके हाई और लो को कैप्चर करेंगे। तो मान लीजिए आप सवा नौ से साढ़े नौ का टाइम रखते हैं, तो अगर आप सवा नौ से साढ़े नौ का टाइम रखते हैं तो आपको पहली कैंडल के लो पर एक लाइन खींचनी है। तो ये जो लाइन मैंने खींची है इसको मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको और भी ज़्यादा आसानी रहे समझने में। तो इसको मैं रेड कलर दे रहा हूँ और एक लाइन और खींचेंगे हम जो कि है ये थर्ड कैंडल। इसमें कि हमने सवा नौ से साढ़े नौ का टाइम लिया है, तो तीन कैंडल्स इसमें हमने इंक्लूड की हैं। इसको मैं ग्रीन कलर दे देता हूँ, थोड़ी मोटी भी कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आ पाए। तो अब आप देखेंगे कि ये जो एरिया है ग्रीन लाइन से लेके रेड लाइन के बीच का, ये हमारा नो ट्रेड जोन है। और जब कैंडल क्लोज होती है हाई के ऊपर तो आपका ट्रेड लेगा, यानी कि जो फोर्थ ट्रेड है, फोर्थ कैंडल है आपकी, इस कैंडल के ऊपर यहाँ पर ये ट्रेड ले लेगा। अब आपका स्टॉप लॉस क्या बनेगा? स्टॉप लॉस बनेगा जब ये इधर टच करेगा नीचे, और टारगेट आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो, मार्केट के मूवमेंट को देखते हुए कितना है क्या है उस हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आज के दिन मार्केट जो है वो रेंज बाउंड रही है, और अगर आप छोटा टारगेट रखते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि डेढ़ सौ पॉइंट का बैंक निफ्टी में आपको ऑलमोस्ट प्रॉफिट मिल रहा है। अगर आप डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास का टारगेट फिक्स करते हैं तो आप यहाँ से निकल सकते हैं। और अगर आप ज़्यादा टारगेट रखेंगे तो क्या होगा, उस दिन आपको यहाँ पर आप देखेंगे कि अगर आप बड़ा टारगेट रखेंगे तो मार्केट ऐसे घूमते घूमते यहाँ पर टच कर गई है, लेकिन इसके नीचे क्लोज नहीं हुई है। नेक्स्ट कैंडल इसके ऊपर ओपन हुई है, वो भी क्लोज नहीं हुई है इसके नीचे और ऊपर चली गई। उसके बाद मार्केट को क्लोज होते होते तक आप एट पार पर निकलेंगे, नो प्रॉफिट नो लॉस। थोड़ा बहुत यहाँ पर 20-25 पॉइंट का शायद से प्रॉफिट मिल जाएगा, लेकिन अगर आप सौ डेढ़ सौ छोटे टारगेट के लिए खेलते हैं तो यहाँ पर आपको वो पॉइंट्स मिल सकते हैं, बिकॉज रेंज बाउंड मार्केट है तो ज़्यादा टारगेट यहाँ पर हम एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। अब हम चलते हैं उससे पिछले दिन पे और वहाँ पर देखते हैं किस तरीके की मूवमेंट रही है। ये है उससे पिछला दिन, यहाँ पर भी हम इन लाइनों को उठा लेते हैं और यहाँ पर अगले दिन के हिसाब से इनको सेट कर देते हैं। तो तीन कैंडल क्योंकि हम ले रहे हैं 15 मिनट का टाइम फ्रेम ले रहे हैं, तो तीन कैंडल्स को हम यूज़ करेंगे और उनके ऊपर हम लाइंस ड्रॉ करेंगे। तो अभी मैंने लाइंस ड्रॉ कर दी हैं। अब इसको हम और जूम करेंगे और यहाँ पर देखेंगे कि जो ये तीन कैंडल्स हैं आपकी वन टू एंड थ्री, उसके बाद चौथे कैंडल ने इसको ब्रेक करके नीचे आपका एंट्री को कंफर्म कर दिया सेल की। उस केस में हमारा सेल का पोजीशन बन जाएगा। और अब यहाँ देखेंगे तो मार्केट जो है बड़ी-बड़ी कैंडल्स बना रहा था, तीन जो कैंडल है तीनों बड़ी हैं, तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि मार्केट आज हाईली वोलेटाइल रहने वाली है। अब इस केस में आप देखेंगे तो अगर आप लो तक जाएंगे तो आपको 400 पॉइंट के आसपास का यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। अगर आप स्कैल्पिंग करते हैं या छोटे-मोटे प्रॉफिट पे निकलना चाहते हैं तो सेम फार्मूला आप 150 पॉइंट का से 200 पॉइंट के आसपास का टारगेट रख सकते हो, वो बेस्ट रहेगा। अदरवाइज़ अगर आप, अ, रिस्की प्लेयर हैं, रिस्क लेना चाहते हैं तो आप वेट कर सकते हैं अंटिल आपको स्टॉप लॉस या टारगेट मिले। और यहाँ पर देखेंगे अगर आप 400 पॉइंट पे भी नहीं निकलते तो भी आप at the end of the day at par पर निकल रहे हो या थोड़ा बहुत लॉस पर निकल रहे हो। लेकिन बेस्ट तरीका यही है बिकॉज आपको इंट्राडे ट्रेडिंग करनी है और आपको अगर प्रॉफिट मिलता है तो सौ डेढ़ सौ पॉइंट का प्रॉफिट काफ़ी हो जाता है, तो आप प्रॉफिट बुकिंग करके निकल सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट डे पे, समझते हैं। तो काम वही करना है, बहुत ही आसान है। आपको पहली कैंडल के लो पे या जो भी उस पीरियड का लो है तीन कैंडल का, वहाँ पर आपको लाइन खींच देनी है और एक हाई पर लाइन खींच देनी है। जैसे ही हाई के ऊपर कैंडल क्लोज होती है तो आप यहाँ पर बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं और यहाँ से आप देखोगे तो आपको 400-500 पॉइंट का गेन देखने को मिल रहा है। नीचे आप देखोगे तो यहाँ पर कैंडल जो है वो यहाँ टच किया है इसने रेड जोन को, लेकिन उसके नीचे क्लोज नहीं हुआ। उसके ऊपर यहाँ पर जाने पे आप चाहें तो यहाँ री एंट्री ले सकते हैं और अगर नहीं लेना चाहते, सफिशिएंट प्रॉफिट, अपने प्रॉफिट से संतुष्ट हैं तो आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। बिकॉज अल्टीमेटली अगर हमें प्रॉफिट मिल जाता है तो बार-बार मार्केट में एंटर करने की ज़रूरत नहीं होती, बिकॉज उसको हम ओवर ट्रेडिंग कहते हैं।
सेकेंडली यहाँ पर अब जब जाएंगे तेईस जनवरी के चार्ट पे, वहाँ पर भी अगर हम यहाँ पर तीन कैंडल्स को देखते हैं तो तीन कैंडल का जो मूव है वो हमें दिख रहा है। मार्केट इतनी वॉलेटाइल नहीं थी डे टाइम में, तो सौ डेढ़ सौ पॉइंट का आप यहाँ पर भी टारगेट लेके निकल सकते हो। और अगर आप लंबा मूव देखना चाहते हो तो, बिकॉज अगर आप लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव में यानी ऐसा चाहते हो कि आपको ज़्यादा रिस्क लेना है, तो वहाँ पर कई बार चांसेस ये होते हैं कि प्रॉफिट अच्छा खासा मिल जाता है, लेकिन कई बार चांसेस ऐसे होते हैं कि मार्केट क्लोज होने पर आप एट पार पर निकलते हो। तो ये चीज़ अगर आप स्केल पर हैं तो ध्यान रखो, छोटे प्रॉफिट से निकल जाओ। अगर आप रिस्की प्लेयर हैं तो आप इन सब चीज़ों में खेल सकते हो, क्योंकि अगर आप इस तरह से खेलोगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर चौदह सौ पॉइंट के आसपास का मूव यहाँ पर देखने को मिल रहा है। काफ़ी लंबा यहाँ पर मूवमेंट जो है वो हुआ है मार्केट में तेईस तारीख को। उसके बाद बाईस तारीख पे जाते हैं तो बाईस तारीख में आप जब देखेंगे तो यहाँ पर मैं फिर से लाइंस क्रिएट कर रहा हूँ, तीन कैंडल के हाई पे और तीन कैंडल के लो पे। यहाँ पर आप देखेंगे तो लो के नीचे कैंडल क्लोज हुई और यहाँ पर आपको ये जो यहाँ से सेल मिलेगा और उसके बाद प्रॉफिट नहीं मिल मिल पाया है, तो इस दिन हमें जो है नुकसान देखना पड़ेगा। यहाँ पर आपकी पोजीशन एग्जिट हो जाएगी, डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास आपको लॉस हुआ। यहाँ पर आप एंट्री ले सकते हो दोबारा से। अगर आप दोबारा से एंट्री लेते हो बाइंग की तो आपको यहाँ पर जो है मार्केट क्लोज होने तक सवा सौ पॉइंट की रिकवरी हो जाती है, यानी कि यहाँ पर भी आप ऑलमोस्ट छोटे से लॉस पर आप एग्जिट कर सकते हो। तो इस तरीके से मैंने आपको जो दिखाया, एक दिन, दो दिन और उसके बाद तीसरा दिन, उसके बाद यहाँ पर चौथा दिन और ये पांचवा दिन, पाँच दिन की मूवमेंट में आप देखोगे कि आपको लॉसेस इतने ज़्यादा देखने को नहीं मिले हैं और प्रॉफिट की जो यहाँ पर मूवमेंट है वो ज़्यादातर आप कैप्चर कर पाए हो। दूसरी चीज़ ये है कि अब या तो आप चार्ट के सामने पूरा दिन रहते हो तो आप इस चीज़ को यूज़ कर सकते हो, एग्जीक्यूशन इसके हिसाब से मैनुअल कर सकते हो, लेकिन अगर आप चार्ट के साथ नहीं रहते तो आप ऑटोमेटिक ट्रेडिंग कर सकते हो। सेम स्ट्रेटजी पे ऑटोमेटिक ट्रेडिंग करने के लिए आपको हमारे प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करना होगा। तो हमारे प्लेटफॉर्म का दोस्तों नाम है AlgoCrab. जब आप AlgoCrab पर जाते हैं तो आपको इस तरीके से स्क्रीन दिखेगी, इसमें आपको लॉगिन करना है। अगर आपका अकाउंट नहीं है तो आप अकाउंट खोल सकते हो। अकाउंट खोलने के बाद आपको सिक्स डेज़ का फ्री ट्रायल मिलता है, जिसमें कि आप हमारी सारी स्ट्रेटजीज़ को यूज़ कर सकते हो। अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट है तो आप इस तरीके से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद सबसे पहले आपको अपने ब्रोकर को लिंक करना होगा। यहाँ पर आप अपना ब्रोकर लिंक कर सकते हैं, कोई भी ब्रोकर, जैसे मैंने यहाँ पर एंजल का अकाउंट लिंक किया हुआ है। ब्रोकर लिंक करने के बाद आपको जनरेट टोकन करना होगा और जनरेट टोकन जब हो जाए कंप्लीट तो आपको वैलिडेट टोकन करना होगा। अगर आप वैलिडेट टोकन पे क्लिक करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि एक्सेस टोकन जो आपको मिला है वो वैलिड है या नहीं है। अगर एक्सेस टोकन वैलिड है तो आप पूरे दिन ट्रेडिंग ऑटोमेटिक कर सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रोसेस के बाद आपको कहाँ जाना होगा, आपको अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो आपको ऑप्शन ट्रेडिंग के टैब में जाना है। अगर आप रेगुलर ट्रेडर हैं, फ्यूचर में ट्रेड करते हैं, तो आप Algo Trading पे कस्टमाइज स्ट्रेटजी पे जा सकते हैं। तो हम अगर ऑप्शन में करते हैं तो यहाँ ऑप्शन में एक मेजर जो बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा वो ये है कि हमारा जो प्लेटफॉर्म है उसमें बाय डिफ़ॉल्ट हमने ऑप्शन बाइंग का सेटअप किया हुआ है, यानी कि अगर बाय का सिग्नल आता है चार्ट में तो आपका कॉल बाय होता है और अगर सेल का सिग्नल आता है तो आपका पुट बाय होता है। तो ये चीज़ ऑटोमेशन में हमने की हुई है, आपको इसके लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ट्रेड्स आपके प्रॉपरली अपने आप हो जाएंगे। अब यहाँ पर आपको क्रिएट करना होता है सिंबल, तो यहाँ पर सिंबल क्रिएट करने में सबसे पहले आप ईगल ट्रेडिंग सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आप एक्सपायरी सिलेक्ट करेंगे जिसमें भी आपको ट्रेड करना है। बैंक निफ्टी सात फरवरी और यहाँ पर ट्वेंटी फोर। तो जब आप इस तरीके से सिलेक्ट करेंगे तो आपको ये बताएगा इंस्ट्रूमेंट वैलिड है या नहीं है, यानी कि ये कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल है कि नहीं है, अवेलेबल है। उसके बाद आप यहाँ पर आके बाकी की चीज़ें कर सकते हैं, जैसे कि मार्केट ऑर्डर करना है, एटीएम करना है, ओटीएम या आईटीएम भी करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर मार्जिन का प्रॉब्लम है तो ओटीएम आईटीएम सिलेक्ट कर सकते हो, अदरवाइज एटीएम सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद क्योंकि ये ऑप्शन में ऑटोमेटिकली बाइंग लेगा तो ये वाला जो फीचर है इसका खास इस्तेमाल आपको नहीं करना है, मेट्रो ही रखना है, क्योंकि मेट्रो रखने से आपका कॉल बाय और पुट बाय ऑटोमेटिकली हो जाएगा। ठीक है, बहुत सारे लोग यहाँ पे कंफ्यूज रहते हैं कि अगर मुझे बाय करना है तो मैं ओनली बाय पे क्लिक करके रखूँ, तो उसकी आवश्यकता नहीं है अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हो तो। इसके बाद ऑप्शन आता है आपका टारगेट का। टारगेट आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप टारगेट नहीं रखना चाहते हो और पूरे दिन के मूवमेंट को कैप्चर करना चाहते हो तो इनको ऑफ कर सकते हो, स्टॉप लॉस को भी ऑफ कर सकते हो। उस केस में क्या होगा, जब सेल से बाइंग के ट्रेंड में मार्केट चेंज होगी तो ऑटोमेटिकली आपका पोजीशन जो है सेल का वो कट जाएगा और बाय हो जाएगा, या बाय की पोजीशन खड़ी है तो बाय की कट जाएगी और सेल हो जाएगा। यहाँ पर आप अपने हिसाब से ऑप्शन के सिंबल का टारगेट या स्टॉप लॉस दे सकते हो। जैसे मैं 25 पॉइंट का स्टॉप लॉस, 40 पॉइंट का टारगेट यहाँ पर सेट कर रहा हूँ। आप अपने हिसाब से जो भी आपको सेट करना है वो सेट कर सकते हो। उसके अलावा नॉर्मल आपको ट्रेडिंग करनी है, ये स्टॉप लॉस लगाना है या रेशो में लगाना है, ब्रेक इवन या ट्रेलिंग। ट्रेलिंग और ब्रेक इवन के बारे में मैं बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी बना चुका हूँ, अगर आप चाहें तो हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। बेसिकली नॉर्मल स्टॉप लॉस से काम चलाते हैं। यहाँ पर टाइम फ्रेम आपको अलग अलग देखने को मिल रहा है। जैसे मैंने पाँच मिनट का टाइम वहाँ पर कैंडल यूज़ की थी चार्ट की, तो मैं यहाँ भी पाँच मिनट लगाऊंगा। और ट्रेडिंग टाइप इंट्राडे ही है और यहाँ पर स्टार्ट टाइम नौ पंद्रह ही लिखा हुआ है और एंड टाइम नौ तीस लिखा हुआ है। आप इसको अपने हिसाब से मैनिपुलेट कर सकते हैं। अगर आप सवा नौ साढ़े नौ की जगह साढ़े नौ से पौने दस का टाइम लेना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं, साढ़े नौ से ग्यारह का टाइम लेना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। जो भी आप टाइम करेंगे, स्टार्ट टाइम आप डालेंगे और एंड टाइम उस पर्टिकुलर पीरियड का हाई और लो कैप्चर करके उसके हिसाब से ट्रेड करेगा। उसके बाद आपको इसको सेव चेंजेस करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि ये सिंबल क्रिएट हो गया। यहाँ पर मुझे एक्सपायर्ड बता रहा है बिकॉज इस स्ट्रेटजी का मेरे पास सब्सक्रिप्शन नहीं है। अगर यहाँ पर सब्सक्रिप्शन होता तो आपको इस तरीके के बटन दिखाई देते हैं। इन बटन में आपको सिर्फ एक स्टार्ट का बटन प्रेस करना है। जैसे आप स्टार्ट का बटन प्रेस करेंगे तो स्ट्रेटजी स्टार्ट हो जाएगी और आपका जो ट्रेड है वो ऑटोमेटिक शुरू हो जाएगा। यानी कि उसके बाद जैसे ही मार्केट अप या डाउन जाती है स्ट्रेटजी के हिसाब से तो आपका ट्रेड हो जाएगा।
तो ये था दोस्तों प्रोसेस, बहुत ही आसान प्रोसेस है, मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूज़न या क्वेरी है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएंगे, उन पर आप कॉल कर सकते हो। छः दिन के ट्रायल में अगर आपको कोई चीज़ की प्रॉब्लम आ रही है तो भी आप हमें कॉल कर सकते हो, या फिर अगर आपने हमारा प्लेटफॉर्म ऑलरेडी यूज़ करा हुआ है और आपका ट्रायल पहले आप यूज़ नहीं कर पाए हैं तो भी आप हमें कांटेक्ट करके बता सकते हैं, हम आपका ट्रायल फिर से एक्टिवेट कर देंगे और आप फिर से छः दिन के लिए ट्रायल ले सकते हैं। यहीं अगर आप चाहते हैं ईगल ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के अलावा कोई और स्ट्रेटजी पे काम करना जो कि आपके माइंड में है और आप उसको एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी हम थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर जैसे कि एम टी फोर या ट्रेडिंग व्यू पर स्ट्रेटजी डेवलप करके देते हैं और हमारे प्लेटफॉर्म के ब्रिज को यूज़ करके आप उनको भी ऑटोमेटिक एग्जीक्यूट कर सकते हैं। उसके बारे में मैं आपको एक स्पेशल वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से स्ट्रेटजी को इम्प्लीमेंट करते हैं और किस तरीके से उसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो आज के वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं दोस्तों। आशा करता हूं आपको सब चीज़ें बेटर समझ आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल पाए हमारे नए वीडियो के बारे में। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.